नमस्ते भारत, आप सभी लोगों के बीच में एक बार फिर से मैं उपस्थित हो गई हूं। तो निवेदन सबसे पहले मेरा वही कि प्लीज आप सब लोग इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अंत तक देखिएगा, शेयर कीजिएगा और साथ के साथ मेरे यानी आपके अपने चैनल mamta Painuly kale uvach को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को जरूर हिट कर दीजिएगा, ताकि जब भी मैं लाइव आऊं, कोई रील या वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आप सभी लोगों को तुरंत मिल जाए। कल हमने महाराष्ट्र के शानदार रिजल्ट की बात करी, साधुवाद भी दिया मैंने महाराष्ट्र के अपने तमाम भाई बहन को, लेकिन एक महत्वपूर्ण व्यक्ति के बारे में तो हमने बात ही नहीं करी। जानते हैं कौन? Fahad मियां, Swara बेगम के शौहर। Swara बेगम तो पनौती हैं, संजय राउत के बाद जो दूसरी पनौती है वो है Swara बेगम। जिसके चिमट जाए उसका भट्टा ही बैठ जाए। खुद जब पहुंची थी बॉलीवुड में सी ग्रेड की एक्ट्रेस बनकर के अपना भट्टा बैठाया, अब Fahad का भी भट्टा बैठाने पहुंच गई। वैसे Fahad भी कोई कम नहीं है, एक नंबर के दल बदलू। जब तक, जब टिकट नहीं मिला तो उस समाजवादी पार्टी को छोड़ दिया जिससे अब तक चिपके हुए थे, और यहां आ गए शरद भाऊ के साथ, यह सोच करके कि सुप्रिया ताई का, अ, छाता पकड़ के मुझे टिकट मिल जाएगा। छाते वाते पकड़ने से टिकट नहीं मिलता, पब्लिक के साथ बैठ करके काम भी करना पड़ता है। Anushakti Nagar से ये हार गए मियां जी कल चुनाव। वैसे Swara बेगम ने कोई कसर नहीं छोड़ी थी, वोट जिहादी के साथ, फतवे जारी करने वाले, अ, व्यक्ति के साथ जाकर के खड़ी हो गई थी, उनके आगे बिल्कुल, अ, हाथ वाथ जोड़ करके खड़ी हो गई थी नुमानी के आगे, है ना। जो उलेमाज ने फ-, अपनी सत्रह जो कंडीशंस रखी थी उनको भी इन्होंने बोला था कि भाई हम मानेंगे, तो एड़ी से चोटी का जोर लगाया, लेकिन जीत नहीं पाया Fahad. 3000 प्लस वोट से ये, आ, हार गए सना मलिक से। अब सना मलिक कौन है? नवाब मलिक की पुत्री। नवाब मलिक की पुत्री सना मलिक ने अजित पवार जी वाली जो शिव, आ, एनसीपी है उससे चुनाव लड़ा था। अब जैसे ही ये चुनाव हारे तो दोनों शौहर और बेगम ने क्या करना शुरू कर दिया, एक्स पर आकर, सोशल मीडिया पर आकर के छाती पीटनी आरंभ कर दी। नौटंकी, ड्रामा, तमाशा, फेक नैरेटिव जिसमें ये एक्सपर्ट है वो फैलाना शुरू कर दिया। बोल दिया कि EVM में गड़बड़ थी, EVM के कारण हमें, आ, हार मिली है, EVM के द्वारा हमें हराया गया है, वरना हमें कौन हरा सकता है। मैं आपको ना नंबर्स बताती हूं कि किसको कितने वोट मिले, तो दूध का दूध पानी का पानी खुद ही हो जाएगा। सना मलिक यानी कि नवाब मलिक की बेटी जो जीती हैं उनको मिला 49,341 वोट्स। Fahad अहमद जो नंबर 2 पे रहे इनको वोट मिली 45,963। और नंबर 3 पर मनसे के जो, अ, रहे आचार्य नवीन उनको मिले 28,362। अगर EVM में प्रॉब्लम होती तो फिर इस Fahad को 0 वोट मिलते या फिर नोटा से भी कम वोट मिलते।
इन मियाँ की जमानत जब्त होती। कैसे मिल जाते भाई? पैंतालीस हज़ार से ज़्यादा वोट कैसे मिल जाते? ऑलमोस्ट छियालीस हज़ार वोट। मतलब फालतू की बकवास इनसे करवा लो, झूठ इनसे बुलवा लो। काम धंधा करना नहीं है। खुद में इतनी शक्ति, ताकत नहीं है कि जनता के साथ आप कनेक्ट हो सको, है ना? केवल और केवल नफरत फैला करके ये सोचोगे कि हम चुनाव जीत जाएँगे तो नहीं होता ऐसा। और दूसरी बात देखिए, Anushakti Nagar की जो पूरी गणित है वो भी हमें समझनी पड़ेगी। सना मलिक जो जीती है, वो अपने पिता की वजह से जीती है, नवाब मलिक। यद्यपि नवाब मलिक अपना चुनाव बहुत बुरी तरीके से हारे हैं, क्योंकि नवाब मलिक की जो पारंपरिक सीट है वो है Anushakti Nagar. Anushakti Nagar से लगातार 2009 में 2014 में 2019 में नवाब मलिक जीतते आए हैं। और इस बार पिता की जगह सना मलिक वहाँ से चुनाव लड़ी है। तो 2009 से ये जो सीट है, ये पारंपरिक तौर से मलिक परिवार के पास है। तो भाई, पिता की जगह बेटी जीत गई इस बारी। तो मतलब ये Fahad मियाँ को और Swara बेगम को ये EVM वाली कहानी कहाँ से याद आ गई? इतने मतलब ये लोग बेशरम है ना कि EVM के पीछे पड़ गए। EVM भी सोचती होगी कि मेरा क्या कसूर है भैया। EVM को इन लोगों ने मुन्नी से ज़्यादा बदनाम करके रखा हुआ है। इतनी बदनाम तो मुन्नी भी नहीं है उस गाने में, जितनी हर चुनाव में ये लोग EVM को बदनाम कर देते हैं। मतलब वही वाली बात है ना कि मीठा मीठा गप गप, तीखा तीखा थू थू। जब जीत जाएँ तो इस देश के अंदर सब कुछ बढ़िया है। इलेक्शन कमीशन बढ़िया, EVM बढ़िया, जनता बढ़िया, संविधान बढ़िया, सब कुछ बढ़िया। लेकिन हार जाएँ तो इलेक्शन कमीशन खराब, EVM खराब, वीवीपैट खराब, जनता खराब, संविधान खराब, लोकतंत्र खतरे में। मज़ाक चल रहा है क्या भाई? और ये बोल करके कि EVM की वजह से हम हारे हैं, EVM में लोचा था, आप उस जनता का अपमान कर रहे हो जिन्होंने आपको वोट दिए हैं ये 45,963। आप महाराष्ट्र की जनता का अपमान कर रहे हो जिन्होंने अपना कीमती मत दे करके महायुति को जिताया है। महायुति को अपने ऊपर अगले पाँच साल के लिए शासन करने का मैंडेट दिया है, अपनी सेवा करने का मैंडेट दिया है। और जो महाराष्ट्र में हुआ है वो अनबिलीवेबल है। पिछले पचास सालों का रिकॉर्ड टूटा है महाराष्ट्र के अंदर हिंदुस्तान। पिछले पचास सालों में ऐसा नहीं हुआ कि किसी भी अलायंस को, प्री पोल अलायंस को इतना बड़ा मैंडेट मिला हो। एक तरफा मैंडेट मिला है, एक तरफा। 49 पर एमवीए सिमट करके रह गई। 236 महायुति को भारतीय जनता पार्टी तीसरी बार सिंगल लार्जेस्ट पार्टी के रूप में उभर करके आई।
ये इनसे पच नहीं रहा है। इनसे ये नहीं पच रहा कि ये जो जात पात की, ये ये इन्होंने जो फतवे वतवे जारी करके जिहाद की राजनीति करने की कोशिश करी थी, उसको नकार दिया महाराष्ट्र की जनता ने। एकता को उन्होंने गले लगाया है, विकास को उन्होंने गले लगाया है। देश के आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी के साथ वो खड़े हुए हैं। उन्होंने बोला कि हमें मोदी जी पर, उनकी लीडरशिप पर, सबका साथ, सबका विकास पर हमें भरोसा है। उन्होंने ये बात साफ कर दी कि प्रधानमंत्री मोदी जी जो बोल रहे हैं कि एक है तो सेफ है, वो सही है। योगी जी जो बोल रहे हैं कि जब जब हम बटे थे तब तब हम कटे थे, वो सही है। ये इनसे डाइजेस्ट नहीं हो रहा है। और जब जब ये EVM की बात करते हैं तब तब ये इस देश के मतदाताओं का अपमान करते हैं। और ये कोई नई बात नहीं है। ये जो महाविनाश वसूली अगाड़ी के अंदर बैठे हुए हैं, ये तीन तिकड़ी वाले, झोल झपाटे वाले, इन्होंने तो देश की जनता को सिर्फ अपना वोट बैंक समझा है। केवल यूज एंड थ्रो की राजनीति करी है इन्होंने कि चुनाव के समय पर जनता के आगे हाथ जोड़ करके खड़े हो जाओ, एक बार चुनाव निकल गए उसके बाद इनको छोड़ दो, ठोकर मार दो। देखिए, एक बात साफ हो गई है कि आज का जो वोटर है वो बहुत स्मार्ट है, वो बहुत समझदार है। उनको पता है कि उनके एक एक वोट की जो ताकत है वो जबरदस्त है और इसलिए अब वो अपने मत का प्रयोग बड़े सोच समझ करके कर रहे हैं, अपने इस प्रेजेंट के लिए, अपने फ्यूचर के लिए कर रहे हैं, अपने आने वाली पीढ़ी को सुधारने के लिए कर रहे हैं। और करना भी चाहिए। पांच साल में एक बार हमें अपने मताधिकार का अधिकार मिलता है। इन लोगों की चिकनी चुपड़ी झूठी बातों में आकर के आप अपना वोट बर्बाद कर दो और उसके बाद अपने भविष्य को आप एकदम खत्म कर दो, ये नहीं चलेगा बॉस, अब नहीं चलेगा। तो ये Swara और Fahad वाले जो दल बदलू इस तरीके के नेता हैं, ये नहीं चलेंगे इस देश के अंदर। और मैं तो यही बात बोलना चाहती हूं पूरे भारतवर्ष को, सोचिए, समझिए, एनालाइज कीजिए और उसके बाद अपना प्रतिनिधि चुनिए। बहुत आवश्यक है, बहुत आवश्यक है। और ये Swara बेगम मतलब बड़ी बयानवीर बनी घूमती फिरती है। इनको ये लगता है कि सोशल मीडिया पर कुछ भी अर्थ का अनर्थ करके, फेक नैरेटिव फैला के, गाली गलौज करके ये बहुत बड़ी नेता बन जाएंगी, तो नहीं बन पाएंगी। जाओ बेगम, अब अपने घर में बैठो फूफी और आराम करो, ठीक है ना? हो गया तुम्हारा खेल कहानी जितनी होनी थी। तो खैर, ये भी एक और महत्वपूर्ण विषय था जिसको मैं कल कवर नहीं पर कर पाई थी, तो आज आप लोगों के बीच में कर दिया है। तो अब इस वीडियो के लिए इतना ही। Take care of yourself. जय हिंद, वंदे मातरम।